कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं।
झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 के तहत कोलेबिरा विधानसभा सीट पर दूसरे चरण में मतदान होना है। यहां 7 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। कोलेबिरा विधानसभा सीट खूंटी लोकसभा सीट के अंतर्गत आता है। यह सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। कोलेबिरा विधानसभा सीट पर लंबे समय से कांग्रेस और झारखंड पार्टी का कब्जा रहा है। भाजपा इस सीट पर अब तक जीत दर्ज नहीं कर पाई है। साल 2005 के चुनाव में यहां से झारखंड पार्टी के एनोस एक्का विधायक चुने गए थे। कोलेबिरा विधानसभा क्षेत्र में लगातार तीन बार प्रतिनिधित्व करने के बाद पिछले उपचुनाव में झारखंड पार्टी की करारी हार हुई थी। चौदह साल बाद कांग्रेस पार्टी ने पुनः कोलेबिरा उपचुनाव के माध्यम से कोलेबिरा सीट पर कब्जा करने में सफलता हासिल की थी। कोलेबिरा विधानसभा सीट से इस बार एनोस एक्का ने चुनावी मैदान में अपनी बेटी आइरिन एक्का को उतारा है। 2018 दिसंबर माह में हुए चुनाव में कांग्रेस पार्टी के विक्सल कोनगाड़ी को 40,343 वोट हासिल कर विजय हुए थे। वहीं भाजपा के बसंत सोरेन 30,685 वोट लेकर दूसरे स्थान पर रहे थे, जबकि पहली बार चुनाव लड़ रहे राष्ट्रीय सिंगल पार्टी के अनिल कुंडलाना तेईस हजार सात सौ निन्यानवे वोट हासिल कर तीसरे स्थान पर काबिज होकर सबको चौंका दिया था, जबकि झारखंड पार्टी की मेनन एक्का की करारी हार हुई थी। पिछले बार एनोस एक्का हत्या के आरोप में जेल में थे। इस बार के चुनाव में वह जमानत पर जेल से बाहर आ गए हैं, किंतु सजा होने के कारण चुनाव लड़ने से वंचित होने पर उन्होंने बेटी आइरिन एक्का को चुनावी मैदान में उतारा है। वहीं कांग्रेस से निवर्तमान विधायक नमन विक्सल कोनगाड़ी और बीजेपी से सुजन जोजो चुनावी मैदान में है। कोलेबिरा विधानसभा सीट से कुल वोटर्स की संख्या एक लाख बानवे हजार नौ सौ अंठानवे है, जिसमें पुरुष वोटर्स की संख्या संतानवे हजार पंद्रह और महिला वोटर्स की संख्या पंचानवे हजार नौ सौ तिरासी है।